नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम एक ऐसे सवाल का जवाब ढूँढने वाले हैं जो हर किसी के मन में आता है। कौन है भारत का सबसे अमीर राज्य? क्या ये वो राज्य होगा जहाँ सबसे ज्यादा लोग रहते हैं, या फिर वो जहाँ सबसे बड़े-बड़े कारखाने हैं, या फिर वो जहाँ सबसे ज्यादा टूरिस्ट आते हैं? आज हम इन सब सवालों का जवाब जानेंगे और देखेंगे कि कौन से राज्य जीडीपी के मामले में सबसे आगे हैं। तो बिना समय बर्बाद करे शुरू करते हैं अपनी इस मजेदार जर्नी पर। मैं सबसे पहले नंबर पर आता है हमारा अपना महाराष्ट्र। दोस्तों, ये राज्य तो एकदम ऑलराउंडर है। बॉलीवुड से लेकर बिजनेस तक हर चीज में महाराष्ट्र सबसे आगे है। यहाँ की इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है कि पूरे देश की जीडीपी में इसका बहुत बड़ा योगदान है। मुंबई जैसे शहर तो मानो भारत का फाइनेंशियल कैपिटल है। यहाँ हर दिन करोड़ों अरबों का व्यापार होता है। साथ ही यहाँ की फिल्म इंडस्ट्री यानी बॉलीवुड पूरी दुनिया में मशहूर है। यहाँ से हर साल सैकड़ों फिल्में रिलीज होती हैं और करोड़ों का बिजनेस करती हैं। तो दोस्तों, महाराष्ट्र के बारे में तो एक ही बात कह सकते हैं, ये राज्य तो सच में एकदम रॉकिंग है। अब बात करते हैं साउथ के सुपरस्टार तमिलनाडु की। दोस्तों, ये राज्य अपनी अलग ही पहचान रखता है। यहाँ की कल्चर, यहाँ का खाना और यहाँ के लोग, सब कुछ एकदम अलग और खास है। लेकिन सिर्फ कल्चर ही नहीं, इकोनॉमी के मामले में भी तमिलनाडु का कोई जवाब नहीं। यहाँ की इंडस्ट्री बहुत स्ट्रांग है, खासकर ऑटोमोबाइल सेक्टर में तो तमिलनाडु एकदम धूम मचा रहा है। चेन्नई जैसे शहर तो एकदम मेट्रोपॉलिटन सिटी है, जहाँ हर तरह की सुविधाएँ मौजूद हैं। यहाँ की लाइफस्टाइल भी बहुत अच्छी है। तो दोस्तों, तमिलनाडु भी किसी से कम नहीं है। ये राज्य भी भारत के टॉप राज्यों में अपनी जगह बनाए हुए है। अब बारी है हमारे अपने यूपी की, यानी उत्तर प्रदेश की। दोस्तों, ये राज्य तो अपने आप में एक छोटा भारत है। यहाँ आपको हर तरह के लोग, हर तरह की भाषाएँ और हर तरह का कल्चर देखने को मिल जाएगा। जनसंख्या के मामले में तो यूपी सबसे आगे है ही, लेकिन क्या आपको पता है कि इकोनॉमी के मामले में भी यूपी पीछे नहीं है? यहाँ की कृषि बहुत उन्नत है और साथ ही यहाँ इंडस्ट्री भी तेजी से बेरच रही है। लखनऊ, आगरा, वाराणसी जैसे शहर तो अपनी खूबसूरती और ऐतिहासिक महत्व के लिए पूरी दुनिया में मशहूर हैं। तो दोस्तों, यूपी भी किसी से कम नहीं है। ये राज्य भी भारत के विकास में अपना अहम योगदान दे रहा है।
अब बात करते हैं उस राज्य की जो आईटी के मामले में एकदम किंग है, कर्नाटक। दोस्तों, बंगलुरु जैसे शहर ने तो पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है। यहाँ की आईटी इंडस्ट्री तो मानो एक अलग ही लेवल पर है। दुनिया भर की बड़ी बड़ी आईटी कंपनीज के ऑफिसेज आपको बंगलुरु में देखने को मिल जाएँगे। यहाँ के लोग भी बहुत टैलेंटेड हैं और टेक्नोलॉजी में बहुत आगे हैं। कर्नाटक सिर्फ आईटी में ही नहीं, टूरिज्म के मामले में भी बहुत आगे है। यहाँ के खूबसूरत हिल स्टेशंस, मंदिर और बीचेस पूरी दुनिया से टूरिस्ट्स को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो दोस्तों, कर्नाटक भी भारत के सबसे अमीर और डेवलप्ड राज्यों में से एक है। अब बारी है उस राज्य की जो बिजनेस के मामले में एकदम बाजीगर है, गुजरात। दोस्तों, गुजरात हमेशा से ही व्यापार और उद्योग के लिए जाना जाता है। यहाँ के लोग बहुत मेहनती और बिजनेस माइंडेड होते हैं। यहाँ आपको छोटे बड़े हर तरह के बिजनेसेस देखने को मिल जाएँगे। अहमदाबाद जैसे शहर तो गुजरात की इकोनॉमी का हब है। यहाँ की टेक्सटाइल इंडस्ट्री तो पूरी दुनिया में मशहूर है। साथ ही गुजरात टूरिज्म के मामले में भी पीछे नहीं है। यहाँ के रण उत्सव, सोमनाथ मंदिर और द्वारकाधीश मंदिर पूरी दुनिया से टूरिस्ट्स को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो दोस्तों, गुजरात भी भारत के सबसे अमीर और डेवलप्ड राज्यों में से एक है। अब बात करते हैं उस राज्य की जो अपनी समृद्ध संस्कृति और मजबूत अर्थव्यवस्था का अनूठा संगम है, पश्चिम बंगाल। दोस्तों, कोलकाता जैसे शहर ने तो भारत को एक अलग ही पहचान दी है। यहाँ की साहित्य, कला और संस्कृति पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। साथ ही पश्चिम बंगाल की इकोनॉमी भी बहुत डाइवर्सिफाइड है। यहाँ आपको कृषि, उद्योग और सेवा क्षेत्र तीनों ही क्षेत्रों में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। कोलकाता तो एक प्रमुख बंदरगाह शहर भी है जो व्यापार के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, पश्चिम बंगाल भी भारत के सबसे अमीर और डेवलप्ड राज्यों में से एक है। अब बारी है उस राज्य की जो अपनी रॉयल हेरिटेज और खूबसूरत पर्यटन स्थलों के लिए जाना जाता है, राजस्थान। दोस्तों, राजस्थान तो मानो एक खुली किताब है, जहाँ हर पन्ने पर इतिहास और संस्कृति की कहानियाँ लिखी हुई हैं। यहाँ के भव्य महल, किले और मंदिर पूरी दुनिया से टूरिस्ट्स को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। जयपुर, उदयपुर, जोधपुर जैसे शहर तो मानो एकदम फेरी टेल से निकल कर आए हैं। राजस्थान की इकोनॉमी में टूरिज्म का बहुत बड़ा योगदान है। साथ ही यहाँ खनिज संसाधन भी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जो इकोनॉमी को और मजबूत बनाते हैं।
तो दोस्तों, राजस्थान भी भारत के सबसे अमीर और डेवलप्ड राज्यों में से एक है। अब बात करते हैं उस राज्य की जो भारत का राइस बोल कहलाता है, आंध्र प्रदेश। दोस्तों, यहाँ की उपजाऊ भूमि पर धान की खेती प्रचुर मात्रा में होती है, जिसकी वजह से आंध्र प्रदेश को चावल का कटोरा कहा जाता है। लेकिन सिर्फ कृषि ही नहीं, आंध्र प्रदेश उद्योग के क्षेत्र में भी तेजी से प्रगति कर रहा है। विशाखापत्तनम जैसे शहर यहाँ के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। साथ ही आंध्र प्रदेश में तिरुपति बालाजी जैसे प्रसिद्ध धार्मिक स्थल भी हैं, जो देश विदेश से श्रद्धालुओं को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। तो दोस्तों, आंध्र प्रदेश भी भारत के सबसे अमीर और डेवलप्ड राज्यों में से एक है। अब बारी है उस राज्य की जो अपेक्षाकृत नया है, लेकिन विकास की दौड़ में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, तेलंगाना। दोस्तों, हैदराबाद जैसे शहर ने तो तेलंगाना को एक अलग ही पहचान दी है। यहाँ की आईटी इंडस्ट्री तो मानो एक रॉकेट की तरह आगे बढ़ रही है। साथ ही तेलंगाना सरकार भी विकास के लिए कई नई नई योजनाएं ला रही है। यहाँ कृषि, उद्योग और सेवा क्षेत्र तीनों ही क्षेत्रों में अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो दोस्तों, तेलंगाना भले ही नया राज्य है, लेकिन विकास के मामले में यह किसी से पीछे नहीं है। अरब थे। अब बात करते हैं उस राज्य की जो भारत का दिल कहलाता है, मध्य प्रदेश। दोस्तों, मध्य प्रदेश अपनी समृद्ध संस्कृति, प्राकृतिक सौंदर्य और खनिज संपदा के लिए जाना जाता है। यहां आपको खूबसूरत पहाड़, घने जंगल और प्राचीन मंदिर देखने को मिलेंगे। साथ ही मध्य प्रदेश खनिज संसाधनों का खजाना भी है। यहां कोयला, लोहा और हीरा जैसे खनिज प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश सरकार भी राज्य के विकास के लिए कई योजनाएं चला रही हैं। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश भी भारत के सबसे अमीर और डेवलप्ड राज्यों में से एक है। दोस्तों, ये थे भारत के सबसे अमीर राज्य जो अपनी अलग अलग खूबियों के साथ देश के विकास में अपना अहम योगदान दे रहे हैं। हर राज्य अपने आप में खास है और देश की प्रगति में अपनी भूमिका निभा रहा है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। नए वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।